दोस्तों, भारतीय खुफिया विभाग intelligence bureau में नई भर्ती आई है। बम्पर पदों पर यह भर्ती है। सीटों की संख्या अच्छा खासा है। सबसे खास बात यह है दोस्तों कि दसवीं पास पर ही आपको एक पावरफुल अच्छा जॉब मिलने वाला है। तो चलिए इस भर्ती के बारे में संपूर्ण जानकारी देखिए, इस फॉर्म को कौन कौन फिलअप करेंगे, कैसे क्या सिलेक्शन होगा, एग्जाम का सिलेबस क्या कुछ है, ए टू जेड जानकारी इस भर्ती के बारे में आप लोगों को देने वाले हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आपका कोई भी डाउट इस भर्ती को लेकर बाकी नहीं रहेगा। तो यहाँ से दोस्तों सबसे पहले तो आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखिए, कैसे क्या सिलेक्शन होगा, एक एक चीज़ों के बारे में आप लोगों को बताने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देखिए government of India ministry of home affairs यानी गृह मंत्रालय के अंतर्गत intelligence bureau की यह भर्ती है। और पोस्ट का नाम देखिएगा तो सिक्योरिटी असिस्टेंट और दूसरा यहाँ पर mts का पोस्ट है। इसके लिए आपको ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा, एग्जाम भी इसमें ऑनलाइन लिया जाएगा, कितने मार्क्स का कितना एग्जाम होगा, सभी चीज़ों को लेकर एक एक करके आपको क्लियर करने वाले हैं। और आप कमेंट करके ये बताइए कि आप में से कौन-कौन इस फॉर्म को फिलअप करने वाले हैं, आप में से किसका किसका ये ड्रीम जॉब है, फटाफट कमेंट करके बताइए। यहाँ पर आप देखिएगा दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर intelligence bureau का यहाँ पर दिया हुआ ऑफिस के अकॉर्डिंग अगरतला अहमदाबाद। तो यहाँ पर आप देखिएगा आपको ये लग रहा होगा कि राज्य का नाम नहीं दे करके यहाँ पर ज़्यादातर राजधानी का नाम क्यों दिया हुआ है। तो जहाँ भी intelligence bureau आईबी का ऑफिस है, ऑफिस का नाम यहाँ पर दिया हुआ है। इसके बाद उससे रिलेटेड यहाँ पर सीटों की संख्या कितना क्या है, इस अनुसार यहाँ पर दिया हुआ है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि यहाँ पर राज्य वाइज है या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के अनुसार, तो सेंट्रल गवर्नमेंट के अनुसार सारा कुछ है और क्या कुछ कंडीशन है, सभी चीज़ों को लेकर आपको क्लियर होने वाला है। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा लोकल लैंग्वेज, तो अगर आप इसमें फॉर्म फिलअप करते हैं तो यहाँ पर जो भी भाषा का नाम दिया हुआ है, पांच भाषा का नाम, इसमें से कोई एक आपको आना चाहिए। है क्या कि इसमें अगर आपका मान लीजिए साउथ स्टेट में अगर आपका सिलेक्शन होता है तो अगर वहाँ का लोकल लैंग्वेज आपको नहीं पता है तो फिर बातचीत कैसे कीजिएगा, इसलिए यहाँ पर लोकल लैंग्वेज मांगा गया है। इसी तरह से देखिएगा अमृतसर में पंजाबी यहाँ पर मांगा गया है, सीटों की संख्या बासठ है, mts में दो है। mts में सीटों की संख्या कम रहने के कारण से ये है कि mts का जो पोस्ट है ऑफिशियल जॉब है, ऑफिस में काम करना है तो ऑफिस में दो चार स्टाफ की ही ज़रूरत है, इसलिए यहाँ पर mts में दो तीन चार इस तरह से करके सीट है। दिल्ली हेडक्वार्टर का देखिएगा तो हिंदी पंजाबी उर्दू आना चाहिए, दो सौ छियासठ सिक्योरिटी असिस्टेंट का पोस्ट है, mts का तिरपन है, तो सबसे अधिक यहाँ पर दिल्ली हेडक्वार्टर में ही है। इसके बाद चेन्नई में देखिएगा तो एक सौ आठ है। तो जितने भी महानगर है, महानगर में आपको नंबर ऑफ सीट अधिक देखने को मिलेगा। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा मुंबई में, तो मुंबई में सिक्योरिटी असिस्टेंट का एक सौ सतहत्तर सीट है और यहाँ पर mts का पाँच सीट है। तो इस तरह से हो गया। अब टोटल मिलाकर सीटों की संख्या है सिक्योरिटी असिस्टेंट पोस्ट का पंद्रह सौ पच्चीस यहाँ पर सीट हो गया। इसके बाद mts का टोटल डेढ़ सौ सीट है, तो यानी यह जो भर्ती है दोस्तों सोलह सौ पचहत्तर पदों पर, तो सीटों की संख्या अच्छा खासा है। और ये भर्ती हर साल नहीं दी जाती है, चार पाँच साल पर दी जाती है, तो इसलिए आप सभी को अच्छे तरीके से तैयारी करना है जिससे इसमें सिलेक्शन हो जाए।
अब यहाँ पर अन्य चीज़ों के बारे में देखिए। अब यहाँ से पोस्ट वाइज डिटेल्स दिया हुआ है, फॉर्म भरने के लिए योग्यता क्या कुछ है, कैसे क्या सिलेक्शन होगा, तो सभी चीज़ों के बारे में यहाँ से देखिए। तो पहला यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, सिक्योरिटी असिस्टेंट पोस्ट का इधर है और mts वाले पोस्ट का इधर डिटेल्स दिया हुआ है। तो ये जो जॉब है ग्रुप सी के अंतर्गत नॉन गैजेटेड है। और देखिएगा सिक्योरिटी असिस्टेंट का जो पोस्ट है लेवल तीन का है, तो इसमें बेसिक salary इक्कीस हज़ार सात सौ है। तो जब आप ज्वाइन कीजिएगा तो तैंतीस चौंतीस हज़ार इसमें आपको salary मिलने वाला है। ये शुरुआती salary हो गया। mts पोस्ट में अठारह हज़ार बेसिक salary है, तो इसमें आपको अट्ठाईस उनतीस हज़ार, लगभग उनतीस हज़ार salary आपको मिलेगा जब आप ज्वाइन कीजिएगा शुरू में। और सेंट्रल गवर्नमेंट की ओर से जो भी अलाउंस दी जाती है, महंगाई भत्ता, हाउस रेंट, सभी चीज़ों को जोड़ कर कितना आपको मिलने वाला है। इसके बाद यहाँ पर नोट में देखिएगा तो स्पेशल सिक्योरिटी अलाउंस बीस प्रतिशत बेसिक पे का आपको मिलने वाला है, तो ये भी आपको एक्स्ट्रा मिल जाएगा। इक्कीस हज़ार सात सौ का बीस प्रतिशत लगभग यहाँ पर आपको तैंतालीस सौ रुपया मिलने वाला है, यानी चार हज़ार प्लस आपको सिक्योरिटी अलाउंस भी बीस प्रतिशत एक्स्ट्रा मिलेगा। ये हो गया महंगाई भत्ता, सब कुछ जुटने के बाद अच्छा खासा salary आपका बनने वाला है। इसके बाद देखिएगा क्वालिफिकेशन, तो ये आपको समझना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर तीन कंडीशन है। पहला तो यहाँ पर दिया हुआ है मैट्रिकुलेशन, यानी टेंथ पास होना चाहिए। अगर आप किसी भी विषय से टेंथ पास है तो इस फॉर्म को भर सकते हैं। परसेंटेज मार्क्स का कोई कंडीशन नहीं है, किसी भी बोर्ड से आप दसवीं पास होना चाहिए। दूसरा यहाँ पर देखिएगा domicile certificate of the state against which candidate has applied. आप जिस स्टेट से अप्लाई करना चाहते हो वहाँ का डोमिसाइल सर्टिफिकेट यानी निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए। इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि आप जिस राज्य से आते हैं उसी राज्य में जो भी ऑफिस है, किसी राज्य में देखिएगा दो तीन ऑफिस भी आईबी का है, तो उस अनुसार आप फॉर्म भर सकते हैं। तो ये क्लियर हो गया। तीसरा यहाँ पर है knowledge of any local language, तो लोकल लैंग्वेज भी आपको आना चाहिए शुरू में आप देखिए तो इसके बारे में। इसके बाद यहाँ पर देखिए डिजायरेबल क्वालिफिकेशन, ये ज़रूरी नहीं होता है, ठीक है, अगर फील्ड एक्सपीरियंस है तो ठीक है, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। तो शुरू में जो तीन पॉइंट है, पहला मैट्रिक हो गया, दूसरा डोमिसाइल सर्टिफिकेट, तीसरा लोकल लैंग्वेज आपको आना चाहिए। इसके बाद देखिएगा एज लिमिट, तो सिक्योरिटी असिस्टेंट पोस्ट का एज लिमिट जो है मिनिमम यहाँ पर अठारह साल रखा गया है और इसमें मैक्सिमम की बात करें तो सत्ताईस साल, सत्ताईस साल से अधिक आपका नहीं होना चाहिए। mts पोस्ट में एज लिमिट अठारह से पच्चीस साल है, तो पच्चीस साल से अधिक आपका एज नहीं होना चाहिए। अगर आप ओबीसी कैटेगरी से आते हैं तो तीन साल का छूट, यानी अट्ठाईस साल तक ये mts वाले पोस्ट में फॉर्म भर पाइएगा। सिक्योरिटी असिस्टेंट में तीस साल तक फॉर्म भर पाइएगा। अगर आप एस सी एस टी से आते हैं तो यहीं बढ़ के बत्तीस यहाँ पर हो जाएगा और यहाँ पर तीस हो जाएगा। तो एज में छूट भी आपको मिलने वाला है, जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट में मिलता है। अगर आप ओबीसी से आते हैं तो ओबीसी प्रमाण पत्र बना लीजिए, फिर तीन साल आपको उम्र में छूट मिल जाएगा। अब अन्य चीज़ों के बारे में देखिए कि एक चीज़ के बारे में आपको बताने वाले हैं। इसमें जो है टीयर वन एग्जामिनेशन होगा कॉमन, और इसके बाद फिर मेरिट के लिए सारा कुछ यहाँ पर कैसे क्या बनेगा, तो सब कुछ आपको इसी वीडियो में क्लियर होने वाला है।
S C S T O B C certificate जो है सेंट्रल गवर्नमेंट के अनुसार होना चाहिए तो सारा सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन, तो आप अपने पसंद के अनुसार पाँच सेंटर कोई भी चूज कर सकते हैं। टीयर वन एग्जामिनेशन ऑनलाइन लिया जाएगा तो इसमें आपको पाँच सेंटर कोई भी चूज कीजिए, उसी अनुसार आपको सेंटर दिया जाएगा। तो सेंटर सभी राज्यों में बनाया गया है, जैसे यहाँ पर उत्तर प्रदेश में देखिएगा तो सात आठ सेंटर है, बिहार में देखिएगा तो छः सात यहाँ पर सेंटर है, तो आप अपने अनुसार कोई भी चूज कर सकते हैं। अब चलिए यहाँ से स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन के बारे में इसको अच्छे से समझिए। तो सबसे पहला जो चरण है टीयर वन, यानी कि प्रारंभिक परीक्षा आप कह सकते हैं एक तरह से। तो ये जो एग्जाम है ऑनलाइन लिया जाएगा। इस एग्जाम में टोटल आपसे सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा और इसके लिए आपको एक घंटा का समय मिलेगा। तो यानी समय की आपको कमी बिल्कुल होने वाला है। तो आप अगर फास्ट में बनाइएगा तो सभी क्वेश्चन को अटैम्प्ट कर पाइएगा, नहीं तो कुछ क्वेश्चन आपसे छूट भी सकता है। यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर पांच पार्ट में डिवाइड किया गया, प्रत्येक पार्ट से बीस बीस क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो जनरल अवेयरनेस यानी जीके से बीस हो गया, इसके बाद क्वांटिटिव एप्टीट्यूड यानी मैथ से बीस क्वेश्चन, इसके बाद रीजनिंग से बीस क्वेश्चन, इंग्लिश से बीस क्वेश्चन है, इसके बाद जनरल स्टडीज समान अध्ययन, तो यानी यहाँ पर एक तरह साइंस जीके और करेंट अफेयर्स ये सब समझिए तो बीस क्वेश्चन हो गया। तो इस तरह से आपसे सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा। निगेटिव मार्किंग भी रखा गया वन बाय फोर, अगर आप चार क्वेश्चन गलत करते तो एक सही का मार्क्स कट हो जाएगा। तो सोच समझ के आपको आंसर देना है और समय की आपको कमी होने वाला, आपको फास्ट में क्वेश्चन बनाना है जिससे आप मैथ रीजनिंग का सभी क्वेश्चन बना पाए। इसके बाद देखिएगा टीयर टू, तो टीयर टू यहाँ पर एक और चीज़, यहाँ पर अगर आप mts या फिर सिक्योरिटी असिस्टेंट किसी भी पोस्ट के लिए फॉर्म भरते हैं तो सबके लिए यहाँ पर कॉमन एग्जाम ये होने वाला है, टीयर वन एग्जाम। इसके बाद होगा टीयर टू। टीयर टू जो है ऑफलाइन मोड में होगा, डिस्क्रिप्टिव टाइप, जिसमें आपसे ट्रांसलेशन पैसेज को कहा जाएगा लोकल लैंग्वेज। अब मान लीजिए इंग्लिश में दिया हुआ है तो उसको लोकल लैंग्वेज में अगर आप हिंदी भाषी क्षेत्र से हिंदी भाषा में ट्रांसलेट करके लिखिए, लोकल लैंग्वेज में दिया हुआ रहेगा तो उसको इंग्लिश में आपको लिखना है, तो इस तरह से ट्रांसलेट करके लिखना है। इसके लिए टोटल चालीस मार्क्स निर्धारित किया गया, एक घंटे का समय दिया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर पार्ट ऑफ टीयर टू, तो यहाँ पर स्पोकन एबिलिटी चेक किया जाएगा, यानी आप बोल पाते हैं या नहीं। अगर हिंदी भाषी क्षेत्र से है तो हिंदी भाषा में बात कर पाते हैं या नहीं, तो ये हो गया दस मार्क्स का होगा। तो यहाँ पर ये भी क्लियर हो गया, तो चालीस दस पचास हो गया। अब इसके बाद देखिएगा टीयर थर्ड है सिक्योरिटी असिस्टेंट पोस्ट के लिए, mts से अगर आप फॉर्म भरे तो ये आपके लिए ज़रूरी नहीं है, तो ये क्लियर हो गया। इसमें जो है इंटरव्यू पर्सनैलिटी टेस्ट होगा पचास मार्क्स का। अब यहाँ पर आप देखिएगा मिला करके तो इस तरह से टोटल हो रहा है दो सौ मार्क्स। अब आपको ये क्लियर नहीं हो रहा होगा कि मेरिट कितने पर बनेगा, तो सारा कुछ आपको क्लियर होने वाला है। यहाँ पर दोस्तों स्पष्ट लिखा हुआ है टीयर टू जो है क्वालिफाई नेचर का है, जिसमें आपको टीयर टू में अगर आप सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए फॉर्म भरते हैं तो पचास में से बीस मार्क्स लाना पड़ेगा, अगर आप mts के लिए भरते हैं तो चालीस में से सोलह लाना पड़ेगा।
यानी अगर आप mts पोस्ट के लिए फॉर्म भरते हैं तो टीयर वन, टीयर टू आपके लिए कंपलसरी है, यानी आपको देना पड़ेगा। टीयर थर्ड इंटरव्यू नहीं होगा mts पोस्ट के लिए, तो टीयर वन, टीयर टू होगा और जिसमें से टीयर टू यानी चालीस प्लस दस ये पचास वाला जो ये क्वालिफाई है। अगर आप mts पोस्ट के लिए फॉर्म भरते हैं तो बस चालीस का होगा, तो उसमें से सोलह लाइए। और अगर आप mts पोस्ट सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए भरते हैं तो पचास में से आपको बीस लाना है, यानी चालीस प्रतिशत मार्क्स लाना है। तो ये क्वालिफाई नेचर का आप इसमें आसानी से पास हो जाइएगा। मेन जो आपके लिए है पहला ही एग्जाम है सौ मार्क्स का, और इसके बाद इंटरव्यू, तो इंटरव्यू mts पोस्ट के लिए नहीं होगा। तो यानी अगर आप mts के लिए फॉर्म भरते हैं तो आपका मेरिट जो है एक सौ मार्क्स के आधार पर बनने वाला है। अगर आप सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए फॉर्म भरते हैं तो एक सौ प्लस पचास, पचास यानी इंटरव्यू है, यानी डेढ़ सौ में मार्क्स के आधार पर आपका मेरिट बनेगा। तो ये क्लियर हो गया यहाँ से आपको। और दोस्तों हमेशा हम आप लोगों को इसी तरह संपूर्ण जानकारी देते हैं और अच्छे से जानकारी देते हैं जिससे आपका कोई भी डाउट ना रहे। अगर आप सभी चैनल पर नए हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जुड़ जाइए। और इसका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन भी चैनल पर उपलब्ध है, वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। पिछली बार 2018 में एग्जाम लिया गया था, 2018 भर्ती का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है। देख लीजिए कैसे क्या क्वेश्चन पूछा जाता है, जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा, उसी अनुसार बना करके आप सिलेक्शन ले सकते हैं। इसके बाद देखिएगा सिलेक्शन ऑफ कैंडिडेट, तो टीयर वन एग्जामिनेशन के लिए पाँच सेंटर आप चूज कीजिएगा। नेगेटिव मार्किंग वन बाय फोर रखा गया है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में टीयर वन एग्जाम 100 मार्क्स का होगा, जिसमें से मिनिमम है 35, तो 35 पर आपका रिजल्ट नहीं होने वाला है। यहाँ पर देखिएगा तो सीट अच्छा खासा है, फिर भी आपका लगभग पचहत्तर प्रतिशत मार्क्स लाना पड़ेगा, तब आपका सिलेक्शन होने वाला है। तो ये तो हो गया। इसके बाद देखिएगा on the basis of performance normalisation marks किया जाएगा और 10 वैकेंसी का 10 गुना अभ्यर्थियों को सोलह सौ पचहत्तर है तो सोलह हज़ार अभ्यर्थियों को टीयर टू के लिए क्वालिफाई किया जाएगा। फिर टीयर टू एग्जाम होगा, टीयर टू जो कि क्वालिफाई नेचर का है, और इसके बाद टीयर वन में मार्क्स के आधार पर आपका मेरिट बनने वाला है। इंटरव्यू को लेकर क्लियर हो गया कौन से पोस्ट के लिए इंटरव्यू है, कौन सो के लिए नहीं, तो सारा कुछ इन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पर बताया गया है। तो ये तो क्लियर हो गया। अब अन्य चीज़ों के बारे में देखिए, अगर किसी अभ्यर्थी का मार्क्स टाई होता है यानी बराबरी के कंडीशन में, तो मार्क्स ऑफ टीयर वन देखा जाएगा, फिर मार्क्स ऑफ टीयर थ्री का देखा जाएगा, डेट ऑफ बर्थ देखा जाएगा, इन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पर बताया गया है। फॉर्म भरने का जो डेट है अट्ठाईस जनवरी 2023 से फॉर्म शुरू है, सत्रह फरवरी 2023 लास्ट डेट है। पेमेंट आप चलान के माध्यम से इक्कीस फरवरी तक कर सकते हैं और ऑनलाइन आप सत्रह फरवरी तक पेमेंट कर सकते हैं। फॉर्म आपको समय से फिलअप कर लेना है, इसमें अच्छा खासा अभ्यर्थी फॉर्म भरने वाले हैं। इसमें फ़ी कितना क्या लगेगा इन सभी चीज़ों के बारे में आपको बताने वाले हैं। फॉर्म कैसे क्या फिलअप करना है तो intelligence bureau के ऑफिशियल साइट से आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद फिर आप पेमेंट कीजिए, फ़ोटो सिग्नेचर, क्वालिफिकेशन डिटेल्स, ये सब चीज़ें सारा कुछ फिलअप कीजिए। इसके बाद सबमिट कीजिए, आपका फॉर्म फिलअप हो जाएगा। फॉर्म का फ़ी देखिएगा दोस्तों, फ़ी जो है यहाँ पर पचास प्लस साढ़े चार सौ रखा गया, यानी पचास रुपये एग्जामिनेशन फ़ी है और साढ़े चार सौ रुपये recruitment प्रोसेसिंग चार्ज है। तो इस तरह से पाँच सौ रुपये का आपको पेमेंट देना पड़ेगा। तो ये तो हो गया। और अगर आप एस सी एस टी से आते हैं तो आपको ये पचास रुपया जो एग्जामिनेशन फ़ी है ये माफ़ होने वाली है, यानी साढ़े चार सौ रुपये सभी के लिए फ़ी है। तो ये क्लियर हो गया। यहाँ से पेमेंट आप ऑनलाइन किसी भी माध्यम से कर सकते हैं। और अन्य चीज़ों के बारे में चलिए यहाँ से देखिए, तो इस भर्ती के बारे में आपको संपूर्ण जानकारी मिल गया। आप मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का ऑफिशियल साइट से इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। फॉर्म भराने का लास्ट डेट सारा कुछ आप देख लिए। सीटों की संख्या अच्छा खासा है, तो इसलिए आप सभी इस फॉर्म को फिलअप कर दीजिए। आप में से कौन-कौन इस फॉर्म को भरने वाले हैं फटाफट कमेंट करके बताइए। अगर आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक है, कमेंट सेक्शन में भी लिंक है। ओरिजिनल 2018 एग्जाम का क्वेश्चन पेपर देख लीजिए।